हम बात कर रहे हैं motherson Sumi wiring की। लास्ट ट्रेडिंग डे की बात करें तो स्टॉक साइडवेज ही हमको ट्रेड करता नजर आया है, छोटी मोटी गिरावट के साथ क्लोजिंग देखने के लिए मिली। जब बड़ी गिरावट में था आपको याद होगा हमने 68 के लेवल को मेजर सपोर्ट के तौर पर डिस्कस किया था, क्योंकि इससे पहले भी हम एक दफ़ा देख भी लेते, इससे पहले भी स्टॉक हमको 68 के लेवल पर ही सपोर्ट लेता नज़र आया था। उसी लेवल से बड़ी बाइंग स्टॉक ने देखने के लिए मिली थी। और आगे हम देख सकते हैं आज की डेट में गिरावट आई है तो उसी लेवल पर हमको स्टॉक सपोर्ट लेता नज़र आया। 68 के लेवल से एक जंप आया, जहां से रिजेक्शन के साथ गिरावट दिखाई थी, सेम लेवल पर रिजेक्शन फेस करके गिरावट आई, लेकिन इस सपोर्ट को ब्रेकडाउन नहीं किया है। 70 के सपोर्ट पर स्टॉक हमको इस वक्त काम करता नज़र आ रहा है। तो अब अगर गिरावट आती है तो इम्पोर्टेंट सपोर्ट है नीचे की ओर 68 का लेवल, जो ब्रेकडाउन नहीं होना चाहिए। अगर ब्रेकडाउन कर गया तो 64 तक का भी फिर फॉल हमको स्टॉक दिखा सकता है। अब स्टॉक ने जंप के बाद रिजेक्शन लिया है तो इस लो को ब्रेकडाउन नहीं किया है, एक रेंज में हमको सस्टेन होता नजर आया है। अगर बाउंस बैक करता है तो इमीडिएट टारगेट जहां से रिजेक्शन लिया है 73 74 का लेवल। अगर स्टॉक बाउंस बैक करके एटलीस्ट इस हाई को ब्रेकआउट करता है 73, हम मोटा मोटा 74 मानकर चलते हैं, 74 के लेवल को ब्रेकआउट करके सस्टेन हो जाता है तो वैसे कंडीशन में फिर क्लियर कट अप ट्रेंड देखने के लिए मिल सकता है। जब तक इस हाई को ब्रेकआउट नहीं करता तब तक बड़ा मोमेंटम, बड़ा अपसाइड स्टॉक में देखने के लिए नहीं मिल सकता। तो नज़र रखना है 73 के लेवल पर। अगर इस लेवल को ब्रेकआउट कर गया तो फिर लगातार अप ट्रेंड, फिर नेक्स्ट टारगेट 76 और इस बाउंस बैक के साथ फिर 80 से लेके 84 तक का भी टारगेट स्टॉक दिखा सकता है। लेकिन कंडीशन को हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। वीडियो एजुकेशन पर्पज़ के लिए हम कोई बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं दे।
अगर आप डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।